नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल KisaanTube में। तो दोस्तों, नेनुआ और पटल झींगा का अगेती खेती बरसाती मैं करने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों, खेतों को अच्छे से जुताई कर ले नौ फाल से, उसके बाद गोबर का प्रचुर मात्रा में छिड़काव करें। एक बीघा में कम से कम चार टेलर गोबर का मात्रा देना अति आवश्यक है खेतों में, ताकि आपका उर्वरक शक्ति बना रहे। दोस्तों, मैंने इसमें चार टेलर गोबर छिटवा दिए हैं। मोटा मोटी एक बीघा खेत है और छिटवाने के बाद मैंने इसको नौ फाल से टाना फाल से टनवा दिए। उसका बाद रोद खाने के लिए मैंने छोड़ रखे थे। अब रोद खा चुके बेहतरीन तरीका से। उसका बाद जो है मैं अब इसको रोटोवीटर दिलवा दिए। उसके बाद देखिए अभी गड्ढे का गड्ढे मैंने कर रखे हैं। गड्ढे मोटा मोटी आपको सात इंच होने चाहिए, जिसमें मैं गोबर, जैवो खाद, वर्मी कंपोस्ट और क्या बोलते हैं सॉइल एक्सपर्ट दे के इसको ढक देंगे। देखिए दोस्तों, ये गोबर प्रचुर मात्रा में मैंने दे रखी है गड्ढे के अंदर में, और वर्मी कंपोस्ट भी दे रखी है, सॉइल एक्सपर्ट भी दे रखे है। दोस्तों ये, ये जो भी मैं चाष करता हूँ यार ऑर्गेनिक ही करता हूँ। तो इससे इसको ढकने के बाद, इसको देने के बाद, उसके बाद मैं, मैं भुरभुरी मट्टी को गड्ढे के अंदर में ऐसे दे देने हैं। देने के बाद दोस्तों देखिए दोस्तों, लकड़ी और जितने घास है उसको साइड में निकाल ले, गड्ढे में फ्रेश रखे मट्टी, ताकि हमारा जो है बीज अंकुरित बहुत अच्छा तरीका से हो। ऐसे कर ले दोस्तों। ऐसे करने के बाद सारा चीज़ को फ्रेश कर ले और ऐसे तीन इंची का कटोरी टाइप में बना ले, तीन इंची का गड्ढा। इसका अंदर में यदि बीज देते हैं और ढक देते हैं तो तीन इंची जो बीज हमारा जो है अंदर में चला जाएगा। और तीन इंची जाने के बाद गर्मी का दिन है, थोड़ा थोड़ा सा अभी गर्मी, अभी बारिश मानसून आने में थोड़ी सी देरी है, बीस पच्चीस रोज़, तो इसीलिए मैं ऐसा तरकीब कर रहा हूँ कि ताकि जो धूप ना लगे और धूप से बचाव हो। इसका अंदर में थोड़े से पानी दे दीजिएगा और देने के बाद बीज को डाल के और ढक दीजिएगा। तीन दिनों के अंदर में जो है कि बीज आपका अंकुरित होकर बाहर में आपको दिखेगा। उसका बाद पर्याप्त मात्रा में पानी थोड़ा थोड़ा देते रहें और यदि दो तीन इंच चार इंच का हो जाए तो आप सिंचाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत और परेशानी ना होगी। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि हर एक प्रत्येक लाइन, जो लाइन है, जो मैंने सीधाई लाइन ली है, उसका दूरी मोटा मोटी पाँच फीट होनी चाहिए और गड्ढे के गड्ढे से दूरी भी पाँच फीट होनी चाहिए। तो अगर ज़्यादा घन कर देंगे, ज़्यादा नज़दीक कर देंगे तो मचान पे भी बहुत ज़्यादा जो है कि पत्ता हो जाएंगे और घना हो जाएंगे, उसके वजह से फल आपको कम मिलेगा। इससे थोड़ी सी दूरी बना के रखें ताकि आपका जो फल है ये खाना खुराक बना सके और कीटाणु का प्रकोप कम लगे धूप के वजह से, इसीलिए थोड़ा दूरी बनाया जाता है बरसात के दिनों में।
और गर्मी के दिन में थोड़ा सामने भी आप करते हैं, सामने सामने गाछ भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, किंतु बरसात के दिनों में तो स्प्रे करने के लिए हमको तो जगह होनी चाहिए, इसीलिए थोड़ा दूरी जरूरी है। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि इससे पहले इसमें टमाटर की खेती हुई थी, तो इसमें जब मैंने रोटर चलवाया तो इसका लकड़ी जो है सारा खेतों में फैल चुकी है। ये दीमक लगने का यही कारण होता है कि लकड़ी अगर सूखी लकड़ियाँ हो तो दीमक का प्रकोप बढ़ जाता है। तो दोस्तों बीज जब लगावे तो उस गड्ढे में हंटर फिफ्टी या फोरोडन का इस्तेमाल करें, ज़रा सा पाँच ग्राम या छः ग्राम हर गड्ढे में डाल दे ताकि दीमक ना लगे, दीमक जो भी रहे गड्ढे के अंदर में वो मर जाए। तो ये चीज़ का ध्यान रखें। और इससे पहले मैं बता दूं कि ये जो बरसाती खेती है तो अभी मानसून आने में बीस पच्चीस रोज़ की देरी है, और इससे पहले मैंने इसलिए लगा दिए कि मैंने मानसून आते आते जो है कि हमारा आठ दस इंच का या बारह इंच का मेरा पौधा हो जाए, तो इसके लिए मैं सपोर्ट के लिए छोटे छोटे डंडे या पाइप का प्रयोग करूंगा। उसके बाद इसके स्टैंड के लिए फिर बांस की लकड़ियों का व्यवस्था करने पड़ेगा ताकि ये मचान दे सके, जाल बिछा सके उसका ऊपर में मचा के लिए। तो मचा इसलिए किया जाता है कि ताकि हमारा फल जो है, जो जो गाछ का पौधा का फल जो होगा वो क्वालिटी अच्छी हो, सीधा सीधा रहे, टेढ़ा बेका ना हो। ज़मीन पे रहने से क्या होगा कि सड़ने गलने का प्रकोप बढ़ जाएगा और कीट से कीट भी बहुत ज़्यादा लगेंगे। तो इसके बचाव के लिए मैंने मचान मचान का शुरुआत किए हैं। और देखिए मचान के लिए बहुत ही सरल तरीका है, कोई बहुत बड़ी नहीं है, कठिनाई नहीं होती है मचान करने में, क्योंकि हर चीज़ अभी मार्केट में उपलब्ध है। पाइप भी ले सकते हैं, नहीं तो बांस का लकड़ी भी ले सकते हैं बाजार से, और जाल भी आपको मिल सकता है। तो ये सारा चीज़ व्यवस्था खरीदने से मिल जाते हैं, इसीलिए मचान विधि करने से कोई दिक्कत और परेशानी नहीं होगी। एक चीज़ है कि दोस्तों ये जो है कि जब पौधा मेरा छः सात इंच का हो जाए, आठ इंच का, तो इस जगह पे जो पौधा रहेंगे इतना बड़ा मैंने मोटा मोटी हाइट बारह इंची तक हो जाए, तो इसका किनारे तीन इंची चार इंची छोड़ के आप इसको मट्टी को काट के दो तीन इंच काट दे। काटने के बाद सॉइल एक्सपर्ट, केचुआ खाद और गोबर किनारे किनारे दे के फिर उसको ढक दे। उसके बाद ऐसा करने से दोस्तों आप देखेंगे कि गाछ का ग्रो एकदम तीन गुना बढ़ जाएगा। इसे बढ़ तीन गुना बढ़ने की वजह से क्या होगा कि बरसात आने से पहले ही जो है कि हमारा जो है कि फल पकड़ लेगा। तो आगे आगे अगर निकल जाए, जो भी कुछ लगाइएगा, आगेती खेती करिए, अगर आगे मार्केट में चला जाए तो उसका मुनाफा भी तीन गुना या चार गुना बढ़ जाती है दोस्तों। इसलिए मैं बताना चाहूँगा कि जब भी कोई खेती करे तो मार्केट में पहले ले जाने का कोशिश करें, ताकि जो है कि पहला कमा पहला इनकम आपको मिले। सब किसानों से पहले आप कोशिश में रहें कि आपको मिले। तो यदि आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, यदि आपको कोई कष्ट हो, कोई परेशानियां हो दोस्तों, तो आराम से हमसे शेयर कर सकते हैं। इसके लिए मैं आभारी हूँ। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने वीडियो में ही डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ दोस्तों, आप वहाँ से हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, चाहे आप चैट कर सकते हैं विशेष जानकारी के लिए। चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं अपना वीडियो को विराम देता हूँ। जय जवान, जय किसान।